दोस्तो आज मैं गाल करांगा निरंकारी मुखी बाबा गुर्बचन सिंग होना दी 1980 देविच होई हत्या बारे एक बहुत ही संसनी केज हत्या कांड सी चौवी अपरायल 1980 दी बाबा गुर्बचन सिंग होना दिल्ली देविच निरंकारी कंप्लेक्स देविच ही उना दे रहाइश दे बाहर गोलियां मारके मारता गया सी उना नू मारन वाले कोई होर नहीं सन बलकी पाईरंजी सिंग सन जो की बादे विच रेकाल तक साब दे जथेदार लाए गए एपूरा कटना करम बहुत ही संसनी पैदा कार देन वाला सी लेकिन एपूरा कटना करम उस कटना दा बदला भी सी जिस विच की तकरीबन 16 लोग अधन्वार निरंकारी काण्ड जो की विसाखी दे देन तेरा प्राई 1978 नू वा प्रयासी इस निरंकारी काण्ड उत एक बहुत ही चेचे तो और ते विस्तार देना जेडी वीडियो है उम्हेंगे अपने यूट्यूब चैनल ते पहला पाई है जिसनों की काफी अच्छा रिस्पॉंस भी मिला है ते तुसी दिरंकारी कांड ते किस तरीके दा मोड़ा उसने पंजाब दी उस वक दी पंथिक सियासत नो दिता ते पंजाब नू खाड़कुबाद दी बल्दी दे विच चोक्या ओ पूरा जड़ा टर्निंग पॉइंट सी उस दिरंकारी कांड नो ही सी इना तक्रीबन दो साला दे विच सिख कौम दे विच एक बहुत पारी गुसा सी हलांकि इना मौके दे उते सरकार दा जड़ा दबा या सरकार उते जड़ा दबा ततकाली अकाली सरकार सी बाद दे विच कांगरेस सरकार 1980 दे विच आ चुकी सी लेकिन इस दुरान सरकारा उते दबा बहुत रहा शुराती मौके ते निरंकारी जेड़े भी लोकसन या निरंकारी जो समर्थक सन उना दे उते कोई भी ऐसे मुकदमे छेती-छेती दर्ज नहीं किते गए लेकिन परकार सिंग बादली सरकार उते बहुत जादा दबा पया उस तो बाद तक्रीबन ऐसे सठ निरंकारी समर्थक सन जिना उते 1978 दे उस निरंकारी कांड ले मुकदमे दर्ज किते गए सन पहला में मैं जिकर कर चुका है कि ए जड़ा पूरा मामला ते इस ता ट्रायल सी उसनु पंजाब तो बाहर कंड़क किता गया करनाल दे वेच अदालत लगी जनवरी 4-1980 नू बाबा गुर्बचन सिंग जो की दिरंकारी सेक्ट दे मुकी सन उना नू बाइज़त बरी कारता गया अपने समर्थका समेथ जदो बाबा गुर्बचन सिंग उस 1978 दे दिरंकारी कांड दे विच तेरा सिंगा दी मौत या उस पूरे मामले दे विच 16 लोका दी मौत होई हु बाबा गुर्बचन सिंग नू मारे जानदा या उना नू मार मुकानदा तया बहुत से ऐसे खाड़कु जथे बंदियां किता गया अखंड की इतनी जथा सी जिसने की व्यापक मुहिम विड रखी सी निरंकारी समर्थका दे खिलाव ते बहुत सी ऐसी आवारदाता होई ह जिस विच की निरंकारिया नू मारे भी गया इसी लड़ी दे तहर जदो चार जनर्वी उनीस सो असी नू बाबा गुर्बचन सिंग अदालत वन नू बरी कारते जान दे ने दोश्मुक्त करते जान दे अपने सठ तकरीबन सठ दे आसपास होर समर्थका दे नाल उस तो ब अबा गुर्बचन सिंग नू मारंदी जड़ी प्लैनिंग है रूप रेका है उस दा मुड़ा जड़ा के इंदर बिंदू होएगा ओ पाहिरंजीज सिंग होंगे पाहिरंजीज सिंग जीना दी की एफिलियेशन सांथ जन्नेल सिंग पे इंडरावाला होना दे नाल जादा अदालत दे फैसले दा लेकिन जदो अदालत दे फैसले दे विच भी बाबा गुर्बचन सिंग होना नू दोश्मुक्त करता गया उस तो बाद पाहिरंजीज सिंग जो की बाबा दीप सिंग एक अखाड़ा होया करदा सी दिल्ली दे विच उस दे विच बहुत से ऐसे सिं होया कर दे सन, बहुत से ऐसे लोग होया कर दे सन, लेकिन मुख तो और ते निरंकारी कांट तो बाद 1978 तो लेके 1980 दे विच इस अखाड़े दी जड़ी ज़्यादा पुमिका सी, और निरंकारी समागमा दे विच खलल पैदा करना, या उना नू एक अपोजिशन या रिजिस्टन्स उना ली पैदा करना, या किसी तरीके नाल विरोध निरंकारी समागमा दा जो की देश पार दे विच होना शुरू हो चुका सी, ते दिल्ली दे विच क्योंकी निरंकारी हेड़क्वाटर सान, ओ थे उना दे समागमा दे वि लोग सन जो की बाद दे विच इस केस दे विच जो की कतल कांट सी बाबा गुरबचन सिंग दा उस दे विच नामजद भी किते गए, ओ लोग शामल सन, लेगन गाल जी इस पूरी कॉंस्पिरसी दी, ते साज़िश दी कीती जाए, ता पाहिरंजीत सिंग इस पूरी व्यों चार लोग का नू, तकरीबन छे लोग का नू, F.I.R. 395 जो कि साल उननी सो असी दे विच चौवी अपरेल तो बाद दज किती गे सी, उस विच नामजद कीता गया सी, लेकिन चार लोग का नू, चार लोग सन, उनना उन दोश्मुक्त बाद विच करता गया, उनना दे खि चे हेटली अदालतवलों सुनाती गे सी, चौवी अपरेल उननी सो असी दा कटना करन काफी महत्तपूरण सी, फर्वरी उननी सो असी दे विच खुद नू, निरंकारी बनान तो बाद, पाईरंजीस सिंह, एक तर्खान सन, एक कारपेंटर सन, उनना दा काम सी, कारपेंटर सन, ते फर्वरी मार्च दे अपरेल एतिन महीने पाईरंजीस सिंह होना ने बतार एक निरंकारी बन के काम किता, निरंकारी अन्युआई या समर्थक बान के ओ उसी देरे दे विच रहे, निरंकारी यां दे साथ संगा दे विच शामल हुंते रहे, निरंकारी कॉंप्लेक् कारपेंटर शॉप दे विच पाई रंजी सिंग काम करया कर दे सान ते उनने अपनी नेड़ता जेडी सी बहुत से ऐसे निरंकारी होर जड़े समर्थक सान उनना नालवी बना लई यानि कि ओ उनना दे विच क्यों खिछडी हो गए ऐसे बहुत से लोग जो कि बाद दे विच मुकद में दे विच बहुत उनना दे गवाहियां जड़ियां लईयां गईयां उनना ने बाद दे विच गवाहियां देतीयां क्योंकि ओ एक तरखान सान ते कारपेंटर दा काम कर दे सान इस वास्ते पाई रंजी सिंग उनना निरंकारियां दे करे जाके वी छोटे मोटे तेहत भी उना उते कई किसम दी गालबात या उना बारे भी कई किसम दे जड़े संकेशन या संसे सं उना नू निरंकारी जड़ा मैनेजमेंट सी ओधेनल सांजा कीता सी लेकिन दसे आजानदा है क्योंकि एक डॉक्टर देसरा जनाद एक शक्सन जिना दे जरिये या जिना दे रही पाईरंजीस सिंग होना ने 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 जड़ा है या नाम है जो निरंकारी समाज दे भी शामल होन ली ले ले जानदा है उसनों हासल किता सी तो ये पूरी गालबाब जदों पब्लिक डोमेन देविच ओ लोका ने सांजी किती ता उस तो बाद पायरंजीज सिंग दी पूमिका या उना दे किरदार नू लेके जड़े शक संसे पैदा होरे सान ओ काफी हद तक ठंडे पैगे लेगिन एस दोरान पायरंजीज सिंग दी एक शक सी जो कि खुदिक अकाली सी और उसी विचारता रादेनाल तालुक रागदा सी ऐसे कई इंकशाफ सन जो कि पायरंजीज सिंग वलो एक पुलिस दी कहानी है एक पुलिस दा जड़ा केस है पुलिस दी चारशीट दे बीचे सारे फैक्ट्स दरजने इसी वास्ते मैं तो नो एक शारीएं चीजां और रेकॉर्ड दास रहे हैं ओ जड़े इंकशाफ सन कई ऐसे गला बाता सांजीया हरजंदर सिंग देनाल पायरंजी सिंग होना वलो उना दिना दे विच किती गई नो इसला दे दो उना दे पिता दे रिवालिवर लैंड ली गल कही जिस प्लावा हरजंदर सिंग यकोथ ते स्थाना के दे असपटाल दे विच काम करड़े सान वना तो क्लोरोफॉर्म दी भी मांगेती जो कि हरजिंदर सिंग उना नो महिया नहीं करा पाए जानकारी बहुत से लोकानो सी बबा दीब सिंग होना दे अכाडे दे विक हर शुकरवार नो एक समागम होया कर दा सी ते दस्या जानदा है कि अजी है एक समागम दे विक पाई रञ्जीज सिंग जो कि इस अखाडे दे स्थानक पदद दे जड़े सिख या अकाली लोग सान उननाल बहुत खुले होए सान इस पूरे अखाडे देविच वड़ा ते छोटा ग्यान सिंग भी शामल होया करदे सान उनना देविच जो इक ने ए एलान किता सी बहुत ही छेती एक बड़ी ख़बर जड़ी है उननों सुनन देविच मिलेगी क्योंकि पायरंजीत सिंग एक बहुत वड़ा काम कौम लिक करन जा रहे है गिने इगलना बाता उनना बैयना देविच शामल कितीया गया ने इस तो इलावा उपस्तौल, मंगान दी गालबात, उखलोरोफॉम मंगान दी जड़ी गालबात है ओ हरजिंदर सिंग ने बकायदा अदालत देविच अपने बयाना देविच जड़ी है उसनों दर्ज कराया है इस देनाल एक बहुत ही एहम जानकारी जड़ी निकल के ICO ऐसी कि 13 अपरेल 1980 नों बेसाखी दे मौके ते ही पाइरंजी सिंग होना वलनों संद जनरील सिंग पिरलावाला होना देनाल एक मुलाकात दी जड़ी गाल है उसनी जानकारी भी हरजिंदर सिंग देनाल सांजी किती गे सी एक ऐसी जानकारी सी जो कि पाईरणजीत सिंग होना वलनों तच्दी करे तस्दीक नहीं किती गई क्योंकि मैं कई इंटर्व्यू जोना देनाल किते हैं गेने हलांकि इस संदर तो वेचिक इंटर्व्यू नहीं है ते मेरी कोशिश होएगी भी आना ले समय देविच एक वीडियो देविच इस पूरे हत्याकांड बारे भी गाल किती जाए क्योंकि पाईरंजी सिंग खुलके इस हत्याकांड बारे गाल नहीं करते ने क्योंकि जेडियम माफ हो चुकी है राश्टरपती वलोना दी सरजानों कम्यूट किता जा चुक है उस तो बादो काल तक साब दे जथेदार पहला थे बाद देविच रहे उना हलाता है देविच शैद ओए मुनासर नहीं समझते भी सत्याकांड दी जड़ी जानकारी है ओ अपने मुहों दे लेकिन एक फैक्ट है वी पाईरंजीत सिंग होना वल्लाओं एक ऐसी मुलाकात एक ऐसी कथत मुलाकात सांजनेल सिंग पिंडरावाला होना देनाल कीती गई ते उस तो बाद हरजिंदर सिंग नो ए दस्या गया वी क्योंकि तूता मेरली ना ता पिस्तॉल अरेंज करा पाय क्लोरोफार्म देनाल बाबा गुर्बचन सिंग होना दे सुरुख्या गार्ड नो भ्योश कारना सी ते उस तो बाद होना नो मारना सी इस तरीके दी कोई व्योंत बंदी सी तो उस तिथी देविच उनने हर जिंदर नो कहावी हून मैं इंतजाम करे आया हां ए मुलाकात त सोता जाएगा उननों मारता जाएगा तो एक कुछ ऐसे एविडेंसिस संज इननों की बात देविच पुलिस ने CBA ने क्योंकि मामला शुरुआती स्टेज दे दिली पुलिस खोल रहा लेकिन बात देविच इस मामले देविच परताल सी ओ सी इस पुरे मामले देविच CBA ने जांच किती CBA ने सारी चीजां रेकॉर्ड ले आंदिया है गे ने 21 अप्रेल दा ओ जड़ा पाशन सी संजर्नेल सिंग में रहा वाले होना दा जो की संथ पुरा देविच हर्याना देविच दिता गया ओव एक बहुत एहम एक एविडेंस दे रूपीच या सरकमस्टेंशल एविडें CBA ने यानि की निरंकारी सत्संग कंप्लेक्स दे विच देविच दे वा चुक होंदे ने कार्पेंटर शॉप दे जाके उना ने एक पेचकस लिया एक वड़ा पेचकस औना जो चैजिदा सी जीनारा की इस्तेमाल ने एक दस्या वी स्थानक जड़ें निरंकारी समर्थक स उना दे कार दी कुछ ग्रिला है गियां उना नू ठीक करनली किता जाना है तो ए पेजकस हो लाएके अजीस सिंग ना दे एक जड़े कारपेंटर शॉप दे होते होर वरकरसन उना दे खो लोग गए तो इनने बाद दे विच जाके उस पेजकस दी वर्तों भी किती तो शाड़े चार वज तो लाएके तकरीबन रात सवा दस वजे तक पायरंजीत सिंग अते काबल सिंग अलाग अलाग थामाते रहे डेरे दे विच ही उना दी जड़ी मूवमेंट है उना दी जड़ी हाजरी या मजूदगी है उसनों कई थामाते वेख्या जानता है कई वार उनने इस दोरान पानी भी पिया ऐसे बहुत से विटनेस बात दे विच तफटीश दे विच सीवेधी तफटीश दे विच सामने ले आंदे गे जीना ने अलाग अलाग टाइम फ्रेम दे उते तकरीबन साड़े छे साथ बजे या इवन दस बजे आसपास उना नू देख्या भी उना नो नोटिस भी किता उना दी मूवमेंट नू स्टड़ी भी किता इस दोना जड़ी साब तो खास गाले सी ओए सी वी पाईरण जीस सिंह होना ने एक लकडी दा बड़ा लॉग जड़ा सी गा उस नू अपने नाल रख्या होया सी ते उस लॉग दे विच कुछ ऐसे सांचे बनाए गा इसान जिस विच की कारबाइन एक नंगी तलवार ते क कुछ होर जिनियां चीजां सान उना नू रख्या गया सी ए लॉग सी दिखन दे विच लकडी दा बड़ा लॉग सी ते एदे अंदर एक प्रॉपर फ्रेम बने होए सन खाचे बने होए सन जिना दे विच क्युस कारबाइन नू छुपागे रख्या गया सी तो इस लॉग लेके लगातार कई कंटे दी जडी मुवमेंट सी ओ पाइरंजीज सिंग दी अते काबूल सिंग होना दे साथी सन उना दी रही रात दे दस वजे जडे चश्मदीद हैगे ने उना ने ओ पाइरंजीज सिंग होना नू एक गेस्ट हाउस जड़ा की ठीक बाबा गुरबचन सिंग होना दी रहाइस दे सामने सी उस दे पहले फ्लोर दे उत्ते चौदा नंबर कमरे दे सामने देख्या बाबा गुरबचन सिंग होना दी इस वक्त काफला सी ओ पॉंचन ही वाला सी इस तो पहला ही पाइरंजीज सिंग चौदा नंबर कमरे दे आसपास पास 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 जिस उत्ते कि कोई अतराज भी किसी नों नई सी, इस किसम दी गलना बाता होई हैं, ते सवा दास बजे आसपास, चौदा नंबर जड़ा कमरा सी, उस गेस्ट हाउस देविच, ते मौझूद की सी, दर्ज कीती गई, पाई रंजीज सिंग दी, ते काबूल सिंग दी, सवा द संग करके, ते बाबा गुर्बचन सिंग दा काफला, सब तो पहला एक मोटर साइकल, जो कि स्कॉड दा काम करता सी, वा एंटर किता, इस तो बाद एक वोल्क्स वैगन कार सी, जिसनों की बाबा गुर्बचन होना दे जड़े, परस्नल सेक्योरिटी गार सी, परताप सिंग इक मोटर साइकल तो बाद एंटर कितिया, ते जिवें ही बाबा गुर्बचन सिंग अपने खबे पास से हो, यानि कि लेफ्ट हैंड साइट तो गड़ी दा दर्वाजा खोल के निकल देने, ते लेफ्ट हैडलाइट तक पहुँच देने, उसे दुरान अगली वोल्क्स प माज दे ही दस्ते जान देने, उना ने भी बाबा गुर्बचन सिंग होना ला कोई मुलाकात करनी सी, या उना दे दर्शिन करने सी, इस किसम दी कोई गालबात सी, उना दे हेडलाइट तक पहुँच दिया ही, चौदा नंबर कमरे दे विच्चों एक हिडन स्पॉट तो ल दो होर लोग, एक कुल्दीप सिंग वालिया थे, एक होर महिला उना दे नाल जड़े हुंदेन उना दे तरम पत्नी, उना नो भी गोलिया लाग दियाने, इस तो बाद दो हैंड ग्रेनेट जेटे सन भी लॉब किते गए, या निकिक दो हैंड ग्रेनेट सन उ सिटे गए, इक स्टेर वे दे वीच थे, एक थले कंपाउंट दे वीच सिटे आगया, जो कि फटे नहीं, दो में हैंड ग्रेनेट किस मन्शा दे नाल सिटे गए से नेना दा आइडिया नहीं है, लेकिन दो में हैंड ग्रेनेट फट नहीं पाए, इस तो बाद गोलिया दी आर दे निकल गे थे, पिछली कांद टापके बाथरूं तो, कांद टापके पिछली गली तो, निकल गे थे, कुछ लोका ने नहीं है, पाच दे होई भी वी वेख्या, इस दुरान उना तिन्नों गड़्डियां दे विच बाबा गुर्बचन सिंग होना दे सेक्यूरिटी प्रताप सिंग कुलदीब वाली अते होना दी तरम पत्नी नों अलाग अलाग हस्पतालां विच लजाया गया, तीरत राम हस्पताल विच बाबा गुर्बचन सिंग नों लजाया गया, एलन जेपी थे, हिंदू राओ हॉस्पिटल दे विच होर लोका नों अलाग कारां द विच लजाया गया, बाबा गुर्बचन सिंग नों ब्रॉट डेट जेड़ा डॉक्टरा ने कोशिच किता थे, इस देनाली परताप सिंग दी वी मौत हो चुकी सी, कुलदीब सिंग अते होना दी पत्नी इस मामले दे विच बाद चुके सान, लेकिन इस तो बाद जेड़ सिंग देनाल भी काफी दूर तक ट्रेल कर पाया, जेड़े सिंफर डॉग्स होंदे ने, लेकिन जादा समय तक हो नहीं इस्टैबलिश कर पाये भी जेड़े हमलावर सन ओकित्थे फरार होई, इदस्या जानदा है कि यमना पार्दाव इलाका से पाहिरंजीत सिंग रहा कर सन उना देना देविच उना दे रहाइश भी हुंते उत्तेहा कर दे सी, एक रेस्ट हाउस देविच उना ने डेरा लाया होया सी, जिसनों की बात देविच तफ्तीश दा हिस्सा भी बनाया गया, सिंफर डॉग्स भी तकरीबन उसी दिशादेबल पुलिस नो लेके गए सन लेकिन ज़्यादा जड़ी काम्याब भी नहीं मिल पाई, ते पुलिस दी तफ्तीश सी, ओ काफी हद तक उसने जीरो इन कार लाया सी, पायरंजीस सिंग नो, लेकिन पायरंजीस सिंग उननी सो असी दे इस बारदात नो अंजाम देन तो बाद हत्याकार नो अंजाम देन त बाद कई साल पगोड़े रखे, ते 1984 दे पुरा जड़ा एक्शन होया, उस दे विच भी कोई वी एक्टिव इंवाल्मेंट पायरंजीस सिंग होना दी नहीं रही, पायरंजीस सिंग ने हमेशा ही हत्यार बंद जड़ी मूवमेंट दा विरोध ही किता सी, लेकिन की कारण स कदी होना तो जानदन दी कोशिच करांगी वी, उना ने इस पूरे हत्याकार नो इस तरिक्के नल अंजाम देता, कारबाइन दे नाल जड़ीयां गोलियां सान, ओ बाबा गुरबचन सिंग ते उना दे नाल होर्स आतियां ते चलाईयां, लेकिन इस तो कुछ साल बाद, य साल ही, बाद दे वेच उना ने अपना आतम समरपण किता, पुलिस दे काखजान दे वेच उना नो गिरफतार दखाया गया, लेकिन उना वे लों एक आतम समरपन सी, उ किता गया सी, जिस तो बाद की मुकदमा आ किलाफ चलाए, तकरीबन साथ साल इस पूरे मामल दे इंक् करतना करना बड़ा महत्तब पूरण सी क्योंकि बानमे तो पहला ही 1990 देविच गुर्चरन सिंग टॉड़ा होना बलनों जो कि SGPC प्रदान होया कर देशान उनना ने इक ऐसा दा खेड़ा ते पाइरंजीत सिंग होना नू अकाल तक साथा जथेदार पॉइंट करवाता सी एक समा सी बड़ा टर्बुलेंट टाइम सी क्योंकि जड़े खाड़कू वादा एक दौर सी ओ भी इस पक्त सिखरां ते पहुंच रहा सी ते अकाली दल दी लीडर्शिप नू खाड़कूआ दे नाल ताकरा करन देविच काफी दिकता आ रही हैं सान उना हलाता देविच आंकलन नू या नुमान नू ते आनविच राख दया हुया तोड़ा साब बलनो ए फैसला लया गया ते पाइरंजीस सिंग होना नू जथेदार लगाता गया अकाल तक दा उस तो बाद 1992 दा फैसला आया बिलना अपलाई कितीयां गई हैं इस दौरान हाई कोर्ट देविच लगाता सी या उज देख दा वेडि़ी अपील सी ओ हाई कोर्ट विच पाई गई सी जिसनू की समय ना रहन दे आ हाई कोर्ट ने सैटल नहीं किता जिस्तो बाद की इक जड़ी बेल है उनना नू गरांट होई जिस्तो बाद की ओ दुबारा आके उननने अपना जड़ा कार उसनों बरकरार रख्या गया जिस तो बाद एक नवी कसुती स्थी थी जड़ी पैदा होगी क्योंकि एक पासे अकाल तक ते जथेदार सी पाहिरंजीज सिंग ते दूसरे पासे उना दी जड़ी सर सजा सी उसनों दिल्ली हाई कोट ने बरकरार रख्या सी लेकिन एक ऐसा मौ दिल्ल मला के इस पूरी कोशिश नों होर अगे तो रहा गया ते कैसे तरिक के नाल राष्टर पती तो सजावा नों माफ कराया जाए इस दी जड़ी व्योंत बंदी है ओ होई जिस विच की अकाली दल दी लीडर्शिप ते इवन परकास सिंग बादल नों भी बहुत दातर काम इंदर कुमार गुजराल वलनों किता गया ते खुद पाई रंजीज सिंग का दे इस चीज नों मांदे नी है गे ने भी परकास सिंग बादल दी कोई पूमिका सी फसी दी सिचुएशन सी ऐसे फास चुकी सी काली लीडर्शिप क्योंकि जे ओ इस मामले दे बिच पाई रंजीज सिंग वना दी सजा माफिली एक जेड़ी पेटीशन सी जो की बाद दे बिच बनी ते उसनों बाद दे विच राम जेठ मलानी वलनों वेट किता गया एक चंडिगर्ट बेस सुप्रीम कोट दे वकील सन इवन रटायर जज़ सन उना वलनों इस पूरी एक मर présentation of sentence शियुखा जेड़ी ON दे ने ओधिली पेट जा गया नवंबर 1977 दे विच पाई रंजीज सिंग होना दी सजा माफिंग यह ना व्ल्हों साइन जो भी में पाइरंजीज सिंग होना वनों कदे भी अपने कीते होते कोई पच्चताब या पच्चतावा नहीं किता गया उन्हाने जो भी किता इस प्रती या जड़ी हथ्यार मंद खाड कू लेह रहा है उन्हाने कदे भी उसनों खुलके मुखर होके नहीं पंड़या लेकिन ऐसे बहु उस समय तक तक तकरीबन अपनी जिंदगी दी ओ बारा साल दे आसपास जेल दे विच काट चुके सन तो एक बहुत वड़ा फैसला भी सी हलनकि बहुत से हलके दे विच इस दी मजम्मत भी होई ते बहुत से हलके दे दा स्वागत भी होया लेकिन पाइरंजी सिंग उस तो अकाल तक ते जथेदार भी रहे ते उसे वक्त जड़ी स्री अकाल तक साब दी जड़ी मर्यादा दी भाली उनी सो चुरासी दे उपरेशन भूस था तो बाद नहीं हो पाई सी उस वक्त उसनों भी नेपरे चाड़ा गया अंजाम दिता गया तो एसी कहानी बाबा गुरब जिसी होना देनालवी कदी गालबात जरूर लेके हाजर होँआगा होना तो बहुत सी आस्पेक्ट्स है जाना चानना है पहला कोशना कितिया ने ओहर बहुत से ऐसे पंथक विश्यां दे उत्ते गालबात बहुत खुलके कर देने लेकिन एक बहुत नाजब मामला है तो किन बनाओं दी तो इस सारी चीज़ां जड़ीयां मैं थोने सामने सांजियां किती है ने उना अदालता दे रिकॉर्ड दा हिस्सा है जो कि ट्रायली स्टेज देविच या फिर दिली हाई कोड़ा का मुकदमें जड़े चले उना दी प्रोसीडिन देविच तस्दीक शुदा तर पर रेकर्ड है गिया ने इदेनाल इस तो वाद या काट कोई वी जड़ी जानकारी है ओ मैं तद ही तोड़े ना शेयर कार सकदा हां या सकदा सी जे मेरे कुल ओधा कोई ऑथेंटिक रेकर्ड होंदा तो फिलहाल है नही इस पूरे सब्जेक्ट होते इस पूरे थीम होते या पाई रंजी सिंग होना उते होर वीडियो या उती होर इंटर्व्यू करन दी कोशिश ज़रूर करांगा लेके हाजर भी होंगा रिदेश लखियान प्लाग ना जोटे रोब बहुत आनवाग साड़े वीडियो देखले